छोटी सी समुद्री बस्ती में एक गरीब लड़का रहता था जिसका नाम लकी था। वो मछुआरों का बेटा था, पुरानी केप्रॉन में लिपटा, लेकिन सपनों से भरपूर। हर रोज वो अपनी छोटी सी नाव लेकर समुंदर में जाता, मछलियाँ पकड़ता और उन्हें बाजार में बेचता। उसके हाथ रस्सी खींच खींच सख्त हो गए द रंग सूरज के नीचे काम कर कर के सांवला हो गया था, लेकिन उसका दिल समुंदर की तरह आज़ाद था। शहर के दूसरे हिस्से में एक ऊंचा महल था जहां नौमटर रहती थी, जो एक अमीर ताजिर की बेटी थी। खूबसूरत, अदब में रची बसी, लेकिन उसकी जिंदगी में कुछ कमी थी। नौमटर का जीवन हर तरह के ऐशो आराम से भरपूर था, मगर फिर भी दिल में एक खालीपन महसूस होता था। हर रोज वो अपने महल की खिड़की से समुंदर को देखती, दिल में अपने गोल्डन पिंजरे से बाहर निकलने की तमन्ना लिए। एक दिन किस्मत ने उन्हें एक दूसरे के सामने ला खड़ा किया। नौमटर अपनी छुपी हुई ख्वाहिशात को पूरा करते हुए बस्ती के बीच बाजार में आ गई। उसकी नज़र अचानक लकी पर पड़ी, जो समुंदर से भरी हुई जाल उठाए हुए था। उसकी मेहनत और जोश ने नौमटर को अपनी तरफ खींच लिया। अचानक हवा का एक झोंका आया और नौमटर का रेशम का दुपट्टा उसके कंधों से उड़कर नीचे जाल के पास गिर गया। लकी ने उस दुपट्टे को उठाया बहुत एहतियात से, और जब उनकी नज़र मिली तो हवा में एक अजीब सी खामोशी थी, एक जिस्म से पैर बेइज्जती की शायरी जैसी। आपका दुपट्टा, लकी ने कहा अपनी गहरी आवाज में। शुक्रिया, नौमटर ने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा और उसके दिल की धड़कन तेज हो गई। दिन गुजरते गए और नौमटा का बार बार वापस जाने का दिल करता। उसका मन लकी की जानिब कुछ अनकहे जज्बात के साथ खींचता रहा। हर रोज वो दूर से उससे देखती, उसके हौसले और मेहनत को सराहते हुए। फिर एक दिन उसने हिम्मत करके उससे बात की। क्या तुम कभी इस जिंदगी से ज़्यादा की तमन्ना करते हो? नौमटा ने समुंदर की गहराई को देखते हुए पूछा। लकी ने हैरानी से उसकी तरफ देखा और कहा, समुंदर मेरा घर है, लेकिन हाँ, कभी कभी मैं कुछ और भी चाहने लगता हूँ। दोनों के दरमियान दोस्ती हुई जो धीरे धीरे एक छुपी हुई मोहब्बत में बदलने लगी। वो दोनों दो अलग अलग दुनियाओं से ताल्लुक़ रखते थे और ये जानते कि इनका रिश्ता खतरनाक हो सकता है। नौमटा का बाप कभी भी एक गरीब मछुआरों के लड़के को कबूल नहीं करता और लकी भी इस बात को समझता था कि अगर ये राब्ता सामने आया तो उसकी ज़िंदगी बदल सकती है। लेकिन फिर भी उनका रिश्ता मजबूत होता गया। रात के अंधेरन में छुपी जगह पर वो लाइट हाउस के पास मिलते, अपने सपने और उम्मीदें शेयर करते जो उन्हें मालूम था कि मुश्किल थी। फिर एक रात तूफान आया। लकी समुंदर में था जब एक बहुत बड़ा तूफान आया। लहरें उसकी छोटी सी नाव को इधर उधर देखते हुए खेल रही थीं। महल की खिड़की से नौमटा घबराहट से तूफान को देखती रही। उसे डर था कि लकी जिंदा वापस नहीं आएगा। हवा और बारिश के बीच वो दौड़ती हुई घाट पर पहुंची, दिल में डर और उम्मीद के जज्बात लेकर।
बारिश की धुंध में उसने एक साया देखा। वो लकी था, पूरी तरह से गीला, लेकिन जिंदा। जैसे हाय दोनों ने एक दूसरे को गले लगाया, पीछे से कदम की आवाज़ सुनाई दी। नौमत के बाप ने उन्हें देख लिया था, उसका चेहरा गस से लाल था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? उसने गस से लकी की तरफ देखा। मेरी बेटी से दूर रहो। लेकिन पहली दफा नौमत ने अपनी जगह मजबूती से संभली। मैं उससे मोहब्बत करती हूँ, उसने कहा, उसकी आवाज़ तूफान के बावजूद मजबूत थी। और तुम कुछ भी कर लो, ये बदलने वाला नहीं। नौमत के बाप का चेहरा सैक्ट हो गया, लेकिन उसी पहले के वो जवाब देता, एक छुपा हुआ राज सामने आया। तूफान ने पुरानी हकीकत खोल दी थी। नौमत के घर का दौलत सिर्फ तिजारत से नहीं, धोखे से बनाई गई थी। लकी का खंडन कभी बहुत अमीर था, जब तक के नौमत के बाप ने उन्हें एक दुश्मनी भरी डील में बर्बाद नहीं किया। लकी के वलीद को धोखा दिया गया और उसकी मां के मरने के बाद उसका घर भी टूट गया। ये सच्चे नौमत के दिल को थोड़ा दिया। उसने अपने बाप की तरफ देखा, उसकी आंखों में नफरत थी। तुम तुमने ये सब किया। उसके बाप की खामोशी काफी थी। लकी, जो खुद हैरान था, लेकिन इज्जत के साथ खड़ा रहा। मुझे इंतकाम नहीं चाहिए, उसने धीरे से कहा। मुझे सिर्फ अपनी जिंदगी चाहिए जिसमें तुम्हारे झूठ का साया ना हो। तूफान के दरमियान नौमटा ने अपना फैसला कर लिया। उसने अपने बाप की तरफ से मुंह मोड़ लिया और लकी का हाथ पकड़ लिया। दोनों साथ चले गए। उन्होंने अपने पीछे महल और अमीरी को छोड़ दिया। आगे का रास्ता मुश्किल था, लेकिन पहली दफा वो दोनों आज़ाद थे, एक दूसरे के साथ, मोहब्बत और सच्चाई के साथ।